Hello dear students, welcome back to Organisedknowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे worksheet number 29 for class 8 social science की बच्चों ये worksheet है जो आपके लिए सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है स्टूडेंट्स उसमें जो चैप्टर है हमारा salient features of Indian constitution, उसका पार्ट 4 जो है उसको हम कंटिन्यू करेंगे। सो, worksheet को शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो, अ, जो है मिल जाए। सो, देखिए आज की जो worksheet है उसका हमारा जो टॉपिक है वो क्या रहेगा, टॉपिक रहेगा सेकुलरिज्म। सेकुलरिज्म क्या होता है? A secular state is one in which the state does not officially promote any one religion as the state religion. एक सेकुलर स्टेट वो होता है जिसमें स्टेट का अपना, यानी कंट्री के हो या स्टेट को हो, उसका अपना कोई भी रिलीजन नहीं होता। जो जितने भी रिलीजन होते हैं उन सबको वो इक्वली प्रमोट करता है, उन सबका इक्वल वो रिस्पेक्ट करता है। ठीक है, तो ऐसा जो स्टेट होता है that is the secular state. जैसे अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया का अपना कोई भी रिलीजन नहीं है। यहाँ पर जितने भी रिलीजन हैं उन सब का इक्वल रिस्पेक्ट किया जाता है, सभी को इक्वल रखा जाता है। तो हमारा इंडिया क्या है, एक सेकुलर स्टेट है। ठीक है, this means citizen have complete freedom to follow any religion, कि यहाँ के जो सिटीजन हैं वो कोई भी, अ, रिलीजन उसको फॉलो कर सकते हैं, उनके पास कंप्लीट फ्रीडम होती है। Government treats all the religious belief and practices with equal respect. Government जो भी रिलीजियस बिलीफ हैं, जो भी प्रैक्टिसेस हैं हर एक रिलीजन की, उन सब का इक्वली जो है क्या करता है, रिस्पेक्ट करता है। Thus we understand the ways in which a country history often determine the kind of constitution a country adopt for itself. यानी हम कह सकते हैं या समझ सकते हैं कि कोई भी कंट्री है उसकी हिस्ट्री काफ़ी कुछ जो है डिटरमाइन करती है कि किसी भी कंट्री का कॉन्स्टिट्यूशन किस तरह का होना चाहिए, किस तरह का कॉन्स्टिट्यूशन उनको अडॉप्ट करना चाहिए। ठीक है, जैसे अगर हम अपने इंडिया की बात करें तो जब कॉन्स्टिट्यूशन बना तो उस समय इंडिया की जो भी हिस्ट्री रही उन सभी चीज़ों को, उन सभी एक्सपीरियंसेस को ध्यान में रखते हुए इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था। Now, the Constitution plays a crucial role in laying out the ideals that we would like all the citizens of the country to adhere to, including the representative that we elect to rule us. So, कॉन्स्टिट्यूशन जो है एक बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करता है, ठीक है, कि जो कंट्री है उसके सिटीजन्स उनके पास क्या राइट रहेंगे, क्या उनकी ड्यूटीज़ रहेगी, क्लियर। और जो भी रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जो हम इलेक्ट करेंगे वो हमारे ऊपर किस तरह से आप कह सकते हो कि कैसे वो सरकार को चलाएंगे, उनके क्या राइट्स होंगे कि कहीं वो जो है तानाशाह ना बन जाएं और सिटीजन्स के ऊपर वो रूल ना करें, जो है अपनी सत्ता का दुरुपयोग ना करें। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ लॉज जो हैं वो दिए गए हैं। However the Indian constitution is flexible. जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है वो फ्लेक्सिबल है, ठीक है, यानी बिल्कुल रिजिड नहीं है, उसके अंदर अमेंडमेंट जो है वो आस, वो किया जा सकता है। It has been amended over the years to reflect new concern of the polity. तो पॉलिटी की यानी सरकार चलाने में जिन भी चुनौतियों का सामना करना पड़ा उनसे, उन चुनौतियों को दूर करने के लिए कई बार कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किए गए हैं। अमेंडमेंट का मतलब होता है बदलाव किए गए हैं। Often a major change in the constitution means a change in the fundamental nature of the country. अगर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कोई एक मेजर चेंज होता है, यहाँ पर मेजर चेंज का मतलब होता है कि उसके जो कंट्री है उसका जो फंडामेंटल नेचर है, यानी जो उसके बेसिक नेचर है उसके अंदर चेंज करना, ठीक है। तो हमारा जो आप कह सकते हो कि जो बहुत ही मेजर चेंज जिससे कि हमारा फंडामेंटल नेचर ही कंट्री का चेंज हो, ऐसा कोई चेंज अभी तक इसमें नहीं किया गया है, ठीक है। और कुछ जो है ऐड ही किया गया है और क्लियर। तो अब देखिए आगे क्या दिया गया है आपको, यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दी गई हैं। So the above photos shows various members of the Constituent Assembly signing a copy of the Constitution as its final session on 24 January 1950. जो अबव फोटोज दी गई हैं वो उसमें वेरियस मेंबर्स हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन की फाइनल जो सेशन था 24 जनवरी 1950 में, उसकी कॉपी पर जो है लास्ट वो जो क्या कर रहे हैं, साइन कर रहे हैं, ठीक है। लास्ट जो आ, क्या थी, एक असेंबली थी, constituent assembly. The first photo from left shows prime minister Pandit Jawaharlal Nehru signing. तो यहाँ पे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी हैं जो साइन कर रहे हैं। The second photo is of doctor Rajendra Prasad, ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, president of the constituent assembly. Last photo shows the following person. Last photo में हमें कौन कौन दिखाई दे रहे हैं, फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। तो जो है राइट टू लेफ्ट देखिए, श्री जो है Jairam Das Daulatram, minister of food and agriculture हैं। उसके बाद ये जो है राजकुमारी अमृत कौर हैं। उनके बाद कौन है, ये Rajkumari Amrit Kaur, health minister. Doctor John John Mathai finance minister थे। उसके बाद है Sardar Vallabh Bhai Patel, deputy prime minister and home minister, and behind him Shri Jagjivan Ram, जो कि क्या कौन थे, लेबर मिनिस्टर थे, ठीक है।
उसके बाद देखिए नेक्स्ट अब आपको यहाँ पर एक्टिविटी दी गई है, ठीक है। आ, उसके बाद एक्टिविटी के बाद आपको question first and question second दिया गया है, जिसको हम वन बाय वन क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। आपको एक्टिविटी फर्स्ट दी गई है, apart from these features the constitution also mention fundamental duties. देखिए हमने फंडामेंटल राइट्स के बारे में पढ़ा, तो अब जो है आपको फंडामेंटल जो हमारी ड्यूटीज़ हैं, हमारी ड्यूटीज़ हमारे कंट्री के प्रति, यहाँ के लोगों के प्रति भी कुछ हमारी ड्यूटीज़ हैं, ठीक है, तो उन ड्यूटीज़ के बारे में भी हमें पता होना चाहिए। So illustrate each of the 11 fundamental duties with drawing pictures, poem और songs and, and discuss them in the classroom. तो आपको जो 11 फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं उनकी पिक्चर ड्रॉ करनी है, उनके ऊपर पॉम, फॉर्म कर सकते हो, सॉन्ग बना सकते हो, उनको अपनी क्लास में आपको क्लास जो है जो भी आपकी सब्जेक्ट टीचर हैं उनके साथ आपको डिस्कस करना है। तो यहाँ पर आपको 11 जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। तो आप सबसे पहले इस एक्टिविटी में 11 फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में लिखोगे और एक चार्ट या पोस्टर जो है वो आप यहाँ पर बना सकते हो, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो देखिए सबसे पहले ही जो हमारी फंडामेंटल ड्यूटी है वो क्या है, respect the national flag and the national anthem. Second, to cherish the ideals of freedom struggle, ठीक है, जो फ्रीडम स्ट्रगल हैं हमारे उनके जो है एक तरह से उनका हमें रिस्पेक्ट करना चाहिए। नंबर 3 है protect the sovereignty, unity and integrity of India. Number 4 protect the country. Number fifth है प्रमोट हार्मनी एंड ब्रदरहुड, भाईचारे की भावना जो है उसको बढ़ावा देना। नंबर 6 है saving the rich heritage of culture. Number 7 protecting the natural environment. Number 8 है scientific approach. Number 9 protect public property. Number 10 make continuous effort to move towards excellence in all areas of individual and group activities. And number 11 providing primary education to children of 6 to 14 year of age by a parent और गार्जियन, ठीक है। तो ये जो है आपके 11 फंडामेंटल, अ, जो है क्या है ड्यूटीज़ रहेंगी जो आप इस एक्टिविटी में लिख सकते हो। इनके साथ आप डायग्राम भी ड्रॉ कर सकते हो, जैसे देखिए आप चित्र बना सकते हो। नंबर 1 पे ये है ना रिस्पेक्ट द नेशनल फ्लैग, तो इसमें आप फ्लैग का चित्र बना सकते हो ऐसे, ठीक है। उसके बाद, अ, जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स हैं टू चेरिश देम, ये वाला बना सकते हो। यूनिटी के लिए ये बना सकते हो। तो इस तरह से आप वन बाय वन ये सारे जो है चित्र बना सकते हो। क्लियर। ये डायग्राम में ब्रदरहुड की भावना दिखाई गई है। यहाँ पर कल्चर हेरिटेज को किस तरह से हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं वो दिखाया गया है। तो हर एक के साथ वन बाय वन करके आप यहाँ इनके सामने, या तो आप इनके सामने लिख भी सकते हो कि ये नंबर 1 इस बारे में है, नंबर 2 इस बारे में है, और ये चार्ट जो है आप ड्रॉ कर सकते हो। तो ये एक्टिविटी आपको खुद से जो है करनी है।
हिंट मैंने आपको दे दिया है किस तरह से आप इसको कर सकते हो। नेक्स्ट देखिए, which fundamental rights will the major situation following situation violate. तो जो दिए गए हैं कि कौन सा जो फंडामेंटल राइट है वो वो यहाँ पर वायलेट हो रहा है। फर्स्ट है, if a thirteen year old child is working in a factory manufacturing carpet. अगर एक थर्टीन ईयर की ओल्ड चाइल्ड जो है वो कारपेट फैक्ट्री में काम करता है तो कौन सा रूल वायलेट हो रहा है? राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, ये रूल जो है यहाँ पर वायलेट हो रहा है। बी है, if a politician in one state decide to not allow labourer from other states to work in his state. तो इसमें कौन सा रूल जो है वो हो रहा है कि अगर एक पॉलिटिशियन दूसरे जो स्टेट के लोग हैं उनको वहाँ पर काम करने को अलाउ नहीं करता तो ये क्या है, राइट टू फ्रीडम यहाँ पर वायलेट हो रहा है। सी है, if a group of people are not given permission to open a Telugu medium school in Rajasthan, कि अगर कुछ लोग जो हैं राजस्थान में तेलुगु मीडियम स्कूल जो है वो खोलने की परमिशन नहीं दे रहे हैं तो ये cultural and educational right violate हो रहा है। If the government decide not to promote an officer of the armed forces for being a women, कि एक आर्म्ड फोर्सेस के ऑफिसर जो कि एक वुमेन है उसको प्रमोशन नहीं मिल रही है तो ये क्या है, राइट टू इक्वलिटी का यहाँ पर वायलेट हो रहा है। तो ये आंसर आप इसमें लिख देंगे। Second question, below given column, तो आपको worksheet में कॉलम दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको दिया गया है की फीचर्स, की फीचर्स लाइक फेडरलिज्म, और यहाँ पर दिया गया है उसकी फीचर्स की क्या सिग्निफिकेंस है, क्या इंपॉर्टेंस है। आप चाहो तो ऐसे टेबल बना के भी लिख सकते हो, नहीं तो जैसे मैंने लिखा है आप ऐसे भी लिख सकते हो। सबसे पहला है फेडरलिज्म। फेडरलिज्म का क्या सिग्निफिकेंस होगा? Federalism is that form of government in which the power is partially divided between the central government and the state government और रीजनल गवर्नमेंट। ठीक है, जो पावर है वो सेंट्रल, स्टेट और रीजनल गवर्नमेंट में डिवाइड कर दी गई है, that is the federalism. Next is separation of powers, that is the division of powers. To prevent misuse of powers, provision has been made that the powers of all organs, all organs कौन से? ऑल ऑर्गन्स जो जुडिशियरी है, लेजिस्लेटिव है, ठीक है, और जो एग्जीक्यूटिव है, तीनों ही that shall be separate from each other, तीनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग रहेंगे, वो डिवीजन ऑफ पावर कहलाता है। Next is fundamental right. Fundamental right है, fundamental right protect all citizens of the country from arbitrary and authoritarian use of state power. ठीक है, वो क्या है, फंडामेंटल राइट्स हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए parliamentary form of government, parliamentary state of government. According to this the Indian people have the right to choose their representative without any discrimination. यानी जो लोग हैं वो अपनी जो है गवर्नमेंट अपने रिप्रेजेंटेटिव चुन सकते हैं बिना किसी भेदभाव के, विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन। तो ये थी आपकी आज की Sst की worksheet. आई होप सभी स्टूडेंट्स को ये क्लियर है। फिर भी कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, bye bye.